Bihar SSC third CGL कल से यानी 14 अप्रैल से फॉर्म अप्लाई स्टार्ट हो रहे हैं। तो यहाँ पर डॉक्यूमेंट को लेकर अभी भी बहुत ज़्यादा लोगों के बीच में कन्फ्यूजन है, बहुत ज़्यादा फेसबुक पेज के ऊपर मैसेज देखें, कुछ टेलीग्राम के ऊपर मैसेज थे, तो जो मैसेज थे उन सारे टॉपिक के ऊपर बात करने वाले, चाहे अदर स्टेट वाले कैंडिडेट जितने भी हैं उनको क्या क्या डॉक्यूमेंट की ज़रूरत पड़ेगी अब भी फॉर्म अप्लाई करते समय, उसके बाद डीवी में इसके ऊपर बात करेंगे। एजुकेशन क्वालिफिकेशन के सेशन के ऊपर बात करने वाले हैं कि किन सेशन के बीच वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फिर इसके बाद बात करते हैं Cast Certificate को लेकर, इसका वैलिडिटी को लेकर किस तरह से चीज़ें आपको प्रोवाइड करवाने है, इसके ऊपर कुछ कमेंट्स है आपको EWS जो मैरिड वीमेन है इनको लेकर किस तरह से EWS certificate बनाना है, इसको लेकर बहुत ज़्यादा फेसबुक पेज के ऊपर मैसेज है, तो आज इस टॉपिक ऊपर भी बात करेंगे, NCL को लेकर भी बात करेंगे, तो और भी जो कमेंट है सारे कमेंट को हम लोग इस वीडियो में ले रखा है। तो चैनल पर आपने तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर भी करें। और ये एक चीज़ और कि बिना स्किप किए आप इस वीडियो को देखते हैं तो सारे डाउट आपके क्लियर हो जाएंगे। इस वीडियो में कोशिश करूंगा कि इस बहुत आसान तरीके से सारे चीज़ें एक्सप्लेन करूं जो आपको ज़्यादा झंझट ना हो, जिससे आसानी से आप सब कुछ समझ पाए। तो यहाँ पर बात करते हैं सबसे पहले सर्टिफिकेट को लेकर। तो यहाँ पर सबसे पहले कुछ बेसिक चीज़ें जान लेनी चाहिए। यहाँ पर जितने भी कैंडिडेट को डाउट है कि सर्टिफिकेट इशू कब तक का होना चाहिए, जितने भी फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं आप, यानी एक बेसिक तौर पर बात की जाए, यहाँ पर कोई अपी जो कैंडिडेट बहुत सारे कमेंट आते रहते हैं अपीयर कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं, तो यहाँ पर आपको पता होना चाहिए यहाँ पर कोई भी कैंडिडेट अपीयर अप्लाई नहीं कर सकते हैं। जो डेट आपके सामने है ये डेट है 17 मई 2022, इस डेट के पहले आपका सर्टिफिकेट इशू हो जाते हैं तो आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो। यदि इस डेट के पहले सर्टिफिकेट नहीं इशू होते हैं 17 मई 2022, आप इस फॉर्म को अप्लाई नहीं कर सकते। यहाँ पर ये चीज़ हर डॉक्यूमेंट को लेकर है, यानी चाहे आप EW certificate provide करवा रहे हो, Cast Certificate प्रोवाइड करवा रहे हो, या जो भी सर्टिफिकेट है, सारे सर्टिफिकेट 17 मई 2022 के पहले का होना चाहिए, 17 मई 2022 का बाद का नहीं होना चाहिए, आपको दिक्कत आएंगे, ये कहना चाहता है आयोग अपने डॉक्यूमेंट के वेरिफिकेशन में। बस आयोग को ये चाहिए 17 मई के पहले आपने ग्रेजुएशन कंप्लीट कर रखा हो, 17 मई के पहले आपने EWS certificate बना रखा हो। और EWS certificate का 1 ईयर वैलिडिटी होती है, 1 ईयर वैलिडिटी होती है। तो यहाँ पर इससे चीज़, एक चीज़ तो आपको समझ में आ गया कि 17 में लास्ट डेट है, तो ये 17 मई 2022 से पीछे का जितना भी आप चले जाए, यानी 17 मई 2021 से पहले का सर्टिफिकेट आपके पास है EWS, ये डॉक्यूमेंट एलिजिबल नहीं होगा, यानी आपका सर्टिफिकेट जो है बहुत ज़्यादा पुराना हो गया, इसलिए ये वैलिड अभी के समय में नहीं रहेंगे। तो यहाँ पर आपको कोशिश करना है कि न्यू EWS certificate आप बना लें। और जो भी कैंडिडेट NCL को लेकर हैं, यहाँ पर भी आपके पास जो अपडेट करने के जो ऑप्शन आते हैं, NCL को लेकर यहाँ पर जो आप जैसे अपने ब्लॉक में जाएंगे तो वहाँ पर आपको कुछ जानकारी मिल जाएगी किस तरह से आपको अपडेट करना है NCL. तो यहाँ पर जो जितने भी कैंडिडेट्स क्रीमी क्रीमी लेयर में नहीं आने वाले संबंधी यानी NCL प्रपत्र अभ्यर्थी को अंडरटेकिंग टेकिंग प्राप्त करने कर पुराने क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के आधार पर नया क्रीमी रहित प्रमाण पत्र निर्गत किया जा सकता है। तो जो पुराना क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र है उसे नए क्रीमी लेयर प्रमाण पत्र आप आए ब्लॉक में जाएंगे तो वहां पर आपका आसानी से बन जाएगा। तो ये आप करवा सकते हैं, एक साल से ज़्यादा पुराना हो गए तब, एक साल से ज़्यादा पुराना होने के बाद ये चीज़ें आप यहाँ पर कर सकते हैं। मेन जो कमेंट्स है EWS certificate को लेकर, तो सबसे पहले बात करते हैं EWS certificate को लेकर। जितने भी कैंडिडेट के जो कमेंट थे फीमेल जो मैरिड वीमेन है इनको लेकर EWS certificate, तो यहाँ पर जैसे आप बनाते आ रहे हो ठीक है वैसे ही है, बस यहाँ पर एक चीज़ जो एक्स्ट्रा आपका जो एड ऑन हो जाएंगे, आपके ससुराल का जो इनकम होगा, जो भी इनकम हो, इनकम सर्टिफिकेट जो भी होगा, जो भी जितना भी पूरे परिवार का इनकम होगा, इस इनकम को जोड़ने के बाद आपके घर के इनकम, यहाँ पर सबसे पहले आपको जो एप्लीकेशन फॉर्म अप्लाई करने से पहले क्या क्या डॉक्यूमेंट चाहिए, आपका आधार कार्ड, बैंक का स्टेटमेंट मांगे जाते हैं पर बिहार में नहीं मांगे जाते, तो बैंक का स्टेटमेंट के बिना काम चल जाएंगे। पैन कार्ड कभी कभी मांग दिए जाते हैं, कभी नहीं मांगे जाते हैं। और नोटरी सेल्फ डिक्लेरेशन ये भी नहीं मांगे जाते हैं। पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ्स आपसे मांगे जाएंगे। आपको प्रॉपर्टी के सर्टिफिकेट मांगे जाएंगे, जो हो सकता है आपका रसीद हो जाए, जो मालगुजारी रेट या पानी का बिजली जो जो रेट आप पे करते हो, ये सर्टिफिकेट्स आपका ये ये हो जाएंगे। डोमिसाइल सर्टिफिकेट एक साल से पुराना भी है, ये भी वैलिड होगा, तो ये सर्टिफिकेट चाहिए। अब यहाँ पर जो एड ऑन होना होगा आपका इनकम सर्टिफिकेट में, आपके फैमिली के सर्टिफिकेट पूरा ऐड तो करना ही है, आपका फैमिली इनकम तो पूरा ऐड करना ही है। इस फैमिली इनकम में कौन कौन आते हैं, आपके पिताजी कोई सरकारी जॉब है या अपने प्राइवेट सेक्टर में कोई जॉब करते हैं या बिजनेस खुद के करते हैं, ये आपका यहाँ से कितना इनकम हो रहा है। आपके घर में बड़ा भाई या छोटा भाई है जिनका कुछ भी इनकम हो रहा है, तो इस इनकम को ऐड ऑन करना है। इसके बाद आ, पूरा फैमिली के इनकम ऐड होने के बाद ये इनकम में आपके ससुराल के जो इनकम टोटल होंगे, ससुराल का जो इनकम टोटल होगा, इस इनकम को आपको ऐड करने के बाद आपके मायके यानी जहां से आप हो वहां से आपको अप्लाई करना है। अप्लाई आपको वहीं से करना है जहां से हो, जैसे आप जिस जहां से भी हो आपके मायके से ही आपको अप्लाई करना होगा। अप्लाई करने के बाद आपका जो EWS certificate है ये इशू हो जाएंगे। यहाँ पर कुछ ज़्यादा एक्स्ट्रा नहीं करना है, बस आपके परिवार को हाँ जो क्राइटेरिया है आठ लाख के समथिंग, ये क्राइटेरिया फुलफिल आपको करने पड़ेंगे। दोनों मर्ज करने के बाद प्लस हो जाते हैं, तब आप EWS certificate नहीं बनवा सकते क्योंकि आप EWS से बाहर आ जाते हैं। दोनों परिवार के इनकम जोड़ने के बाद ऐसा करेंगे तो यही होगा।
तो आप इस चीज़ को ख्याल रखेंगे। आप EWS certificate में आ रहे हैं, EWS आप कैटेगरी में आ रहे हैं, तो क्योंकि वेरिफिकेशन में कोई दिक्कत ना हो इसलिए सही से आप EWS certificate बनवाएंगे। और यही चीज़ आपको इस पॉइंट में कहा जा रहा है, आरक्षण के दावा करने वाले विवाहित महिला जाति क्रीमी लेयर या रहित प्रमाण पत्र उनके पिता का नाम या पता का निर्गत होना चाहिए, जिसके पति के नाम एवं पता के नाम से हो, पति के नाम के पता से ना हो। यहाँ पर जो भी हो गए आपके पिताजी के जो घर है, आपके मायके, वहाँ के ही एड्रेस पर आपको EWS certificate बनवाने होंगे। बस यही बात कहा जा रहा है। बस इनकम सर्टिफिकेट आपका जो ससुराल का है ना, ये प्लस ऐड ऑन हो जाएगा, इसके अलावा कुछ आपको एक्स्ट्रा करना नहीं है। जो है आपका इनकम सर्टिफिकेट बस यही हो गए आपका नया वाला EWS certificate. बस यहाँ पर इस बात को भी ख्याल रखना है कि दोनों परिवार को मिलाने के बाद, आपके मायके और ससुराल मिलाने के बाद जो 8 लाख का क्राइटेरिया ये पार नहीं होना चाहिए, इस बात को भी ख्याल आपको रखना होगा। अब NCL में भी ठीक है, ऐसे ही करना है। NCL भी आपको सेम तरीके से बनाना है, ससुराल और मायके इनकम जोड़ने के बाद आपके जो मायके है वहाँ के एड्रेस के ऊपर आपको आपके पिताजी के एड्रेस के ऊपर ही आपके पिताजी के आय बेस का और साथ में आपके ससुराल के आय बेस दोनों मिलाकर NCL आपको बनाने होंगे। यहाँ पर भी सेम काम आपको NCL को लेकर भी करना है, ठीक है। अब जहाँ पर बात आती है SC ST certificate को लेकर, इसका वैलिडिटी हमेशा रहता है। जैसे यहाँ पर आप देखें, ये रहा जाति प्रमाण पत्र, ये कहाँ गए, अस्थायी आवास पर, हाँ, जाति प्रमाण की वैधता हमेशा बनी रहती है। आप किसी भी कैटेगरी में आते हो, SC ST में आते हो, इसका वैलिडिटी हमेशा बने, बने रहेंगे। OBC EBC में आते हो, इसका वैलिडिटी भी बने रहेंगे। बस यहाँ पर जो आप एक्स्ट्रा बनाते हो, NCL बनाते हो, आप क्रीमी लेयर में आते हो या नहीं आते हो, इसको लेकर बनाते हो, बस इसी को अपडेट करना होता है। OBC EBC जिस कैटेगरी में आप आते हो इसे अपडेट नहीं करने की जरूरत है, सिर्फ आपको अपडेट जो करना है NCL को अपडेट करना है। एक साल से ज़्यादा पुराना है, आप अपने ब्लॉक में जाए, यहाँ पर क्लियर मेंशन किया गया अंडरटेकिंग प्राप्त कर पुराने क्रीमी लेयर रहित प्रमाण पत्र के बेस के नया क्रीमी लेयर, क्रीमी रहित प्रमाण पत्र आप बनवा सकते हैं। ये बात यहाँ पर क्लियर तौर पर आपको बताया जा रहा है। यही चीज़ करना है, बस एक साल से ज़्यादा पुराना है तब, अब एक साल से ज़्यादा पुराना नहीं है, यानी 17 मई के पहले, 17 मई तक आपका एक्सपायर एक साल पूर जा रहे हैं तब जाकर कोई दिक्कत नहीं है। 17 मई के बाद यदि 17 मई के पहले ही पुर जा रहे हैं तब आपको दिक्कत होंगे, तो इस चीज़ को आपको ख्याल रखना होगा। बस आपको अपडेट करना होगा एक बार, तो आपका काम बन जाएगा यहाँ पर। फिर इसके बाद बात करते हैं कुछ कमेंट है एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर, कौन से सेशन वाले कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। तो इसको लेकर बात करें, ये रहा एजुकेशन क्वालिफिकेशन को लेकर, जहां पर क्लियर तौर पर कहा गया है, ये कहाँ गए, यहाँ। तो यहाँ पर कोई भी सेशन हो, ठीक है, इससे कोई मतलब नहीं है। न्यूनतम शैक्षणिक योग्यता में जब आप आवेदन कर रहे हो, जब आपका आप अप्लाई कर रहे हैं, इसका जो अंतिम तिथि यानी 17 मई, जो पहले स्टार्टिंग में ही मैंने इस बात को क्लियर तौर पर कहा, ये आपका कट ऑफ डेट हो गया।
अब इससे पहले का आपका सारा सर्टिफिकेट होना चाहिए, सत्रह मई तक आपका सारे सर्टिफिकेट इशू हो जाना चाहिए। जो बहुत सारे कैंडिडेट होंगे जो पिछले साल अपना स्नातक पूरा किया होगा, तो जिनका प्रोविजनल सर्टिफिकेट मिलता है, तो प्रोविजनल सर्टिफिकेट भी यहाँ पर वैलिड है, यहाँ पर कोई टेंशन वाली बात नहीं। हाँ, जब आपका फाइनल सिलेक्शन के जब हो जाएंगे तो उस समय आपको नया सर्टिफिकेट जो आपको बनाने के लिए जो कॉलेज से एक लेटर इशू करवाने पड़ते हैं, नोट इशू बनाने पड़ते हैं, उसके बाद यूनिवर्सिटी में जाकर अप्लाई करने होते हैं। ये चीज़ें आपको करने होंगे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के समय, और वहाँ पर कोई दिक्कत नहीं होने वाली। जो आपका मेन सर्टिफिकेट है, आपका मार्कशीट, आपका प्रोविजनल सर्टिफिकेट, ये जो होना चाहिए सत्रह मई का पहले हो जाना चाहिए इशू, कोई दिक्कत आपको नहीं है। अब उम्मीद करता हूँ कि यहाँ पर एजुकेशन क्वालिफिकेशन के सेशन को लेकर या जो भी डाउट है क्लियर हो गए होंगे। यदि सत्रह मई के बाद आपके रिजल्ट आ रहे हैं, आपने एग्जाम दे रखा है, सत्रह माह के सत्रह मई के बाद आपके रिजल्ट आएंगे, सत्रह माह के बाद इशू होंगे सर्टिफिकेट, तो आप एलिजिबल कैंडिडेट नहीं है। अपीयर्ड कैंडिडेट यहाँ पर कोई भी कैंडिडेट एलिजिबल नहीं है, आप किसी भी सेशन में हो। तो बस ये मेन जो कट ऑफ है हमारा सत्रह मई है। अब इसी सत्रह मई को आपको क्लियर तौर पर आपको समझना है। अब बात करते हैं अदर स्टेट कैंडिडेट को क्या करना है। तो अदर स्टेट कैंडिडेट को कुछ नहीं करना, जो आप ग्रेजुएशन तक आपने कर रखा है, यानी मैट्रिक, टेंथ, टेंथ का सर्टिफिकेट जो डेट ऑफ बर्थ प्रूफ होता है, इसका आपका सर्टिफिकेट नंबर मांगे जाएंगे। फिर इसके बाद ट्वेल्थ का सर्टिफिकेट नंबर मांगे जाएंगे, इसके बाद आपका ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट नंबर मांगे जाएंगे। यानी कि ये तीन सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए। आप सिर्फ जनरल कैटेगरी में अप्लाई करेंगे, यहाँ पर आपको कोई भी डोमिसाइल सर्टिफिकेट की जरूरी नहीं है। ये कैंडिडेट उन्हीं की जरूरत है डोमिसाइल सर्टिफिकेट जो लोग बिहार के हैं, जो बिहार के प्रॉपर निवासी है, जो बिहार में रहकर आरक्षण लेना चाहते हैं। यदि जनरल में फाइट करते हैं, जो भी कैंडिडेट चाहेंगे जनरल में हम फाइट करना है, कोई भी हम जो EWS का रिजर्वेशन या ओबीसी का रिजर्वेशन या एससी एसटी का रिजर्वेशन या ओबीसी तीन परसेंट फीमेल का रिजर्वेशन, यहाँ पर रिजर्वेशन नहीं लेना चाहते, तब आप जनरल पर अप्लाई करें। सिर्फ आपको यही तीन डॉक्यूमेंट में आपका सारा काम बन जाएगा, इससे ज़्यादा कोई डॉक्यूमेंट की ज़रूरत आपके नहीं पड़ेगी। बस ये तीन डॉक्यूमेंट आपके पास होना चाहिए जो अदर स्टेट कैंडिडेट है इनके लिए। इससे ज़्यादा एक्स्ट्रा कैंडिडेट आपको सर्टिफिकेट की ज़रूरत कुछ भी नहीं है। इतना ही में आपका डीवी कंप्लीट हो जाए। अब ये भी बात आपको क्या रखना है कि जो आपका ग्रेजुएशन हो सत्रह मई का पहले आपका सर्टिफिकेट इशू हो जाना चाहिए। जो आपका मार्कशीट है, प्रोविजनल सर्टिफिकेट है, कम से कम ये इशू हो जाना चाहिए। आपका जो सर्टिफिकेट जो बनवाओगे आप, ये आप एग्जाम के बाद, फिर दोनों एग्जाम होने के बाद भी आप बनवाते हो, कोई दिक्कत नहीं होने वाले, क्योंकि आपका जो मेन सर्टिफिकेट है, आपका जो मार्कशीट है, ये इशू हो गए, तो इससे कोई दिक्कत आपको नहीं आने वाले। तो उम्मीद करते हैं डॉक्यूमेंट को लेकर जितने भी डाउट थे ये सारे डाउट क्लियर हो गए होंगे। फिर भी आपको डॉक्यूमेंट को लेकर अभी भी कंफ्यूजन है कि हाँ क्या क्या डॉक्यूमेंट लगे, तो यहाँ पर मैं कहूँगा ये जो पुराना वाला इंटर लेवल वाले कैंडिडेट है ये देख लें आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट लग रहे हैं। जो पूर्ण रूप से आपने फॉर्म भरा था, जो फोटो चिपकाए हुए थे, प्रमाण पत्र, फोटो जो अप्लाई करने का आप जब काउंसलिंग के लिए बुलाए जाएंगे तो एक फॉर्म आपको दिए जाएंगे, इस फॉर्म में आपको फिल करने के बाद ये ले जाने होते हैं। फिर बिहार कर्मचारी चयन आयोग के द्वारा लिखित और मेंस परीक्षा और फ्री एग्जाम के एडमिट कार्ड आपके पास होना चाहिए, ये आपको सुरक्षित रखना होगा। फिर नेक्स्ट पॉइंट को बात है तीसरे नंबर पर, आप दसवीं उत्तीर्ण कर रखा है, जो डेट ऑफ बर्थ आपका प्रूफ होते हैं तो ये सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। फिर इसके बाद इंटरमीडिएट आपने उत्तीर्ण कर रखा है, इसके मार्कशीट, मूल अंक प्रमाण पत्र और इसका सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। और यहाँ पर एक जो एक्स्ट्रा जुड़ जा रहा है आपका ग्रेजुएशन का सर्टिफिकेट भी होने चाहिए। तो ग्रेजुएशन के सर्टिफिकेट में आपका मार्कशीट हो गए, इसका सर्टिफिकेट हो गए, जो 17 मई के पहले का इशू होना चाहिए, 17 मई तक आपका इशू हो जाना चाहिए। यदि 17 मई के बाद है तो आप यहाँ पर डिस्क्वालीफाई हैं, यहाँ पर आप एलिजिबल नहीं है, इस बात को ख्याल रखें। फिर यहाँ पर आपका मार्कशीट होंगे part one, part two, part third, या आपने वोकेशनल कोर्स किया तो सेमेस्टर सेमेस्टर वाइज सारे रिजल्ट आपके उसके प्रोविजनल सर्टिफिकेट आपके पास होने चाहिए। फिर इसके बाद बात करते हैं आपने किस कैटेगरी से अप्लाई किया, उस कैटेगरी के आपको निर्गत जाति प्रमाण पत्र होना चाहिए, S C, S T, O B C जो जिस कैटेगरी में आते हैं, पिछड़े या अत्यंत पिछड़े वर्ग में आप आते हैं तो यहाँ पर भी एक आपको प्रमाण पत्र होना चाहिए। साथ में क्रीमी लेयर में रहित आप आते हैं, क्रीमी लेयर में आते हैं या creamy non creamy layer NCL में आते हैं तो यहाँ पर इसका भी प्रमाण पत्र आपको लगाने होंगे। ये बात क्लियर तौर पर आपको समझनी चाहिए। फिर इसके बाद यहाँ पर सारे डॉक्यूमेंट जो होने चाहिए 17 मई के पहले के होने चाहिए, ये बात कही जा रही है। निर्धारित प्रपत्र विकलांग यदि आप दिव्यांगजन है तो इसके प्रमाण पत्र आपको लगेंगे। आप समझ पदाधिकारी निर्गत अस्थायी आवास यानी आपका जो डोमिसाइल सर्टिफिकेट है बिहार के हैं, अब ये रिजर्वेशन के लाभ लेना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको बिहार के डोमिसाइल सर्टिफिकेट भी देना होगा। आप भूतपूर्व सैनिक हैं, परिवार सरकारी सेवक है तो इसको संबंधित आपको देने होंगे। यहाँ पर कोई टंकन चीज़ें तो नहीं मांगे जा रहे हैं, ना एमएस ऑफिस मांगा जा रहा है, तो ये चीज़ें तो ज़रूरत नहीं है। फिर इसके बाद बात करें भारतीय पुनः, यहाँ पर ये भी जरूरत नहीं है। फोटो युक्त पहचान पत्र आपका आधार कार्ड हो सकते हैं, आपका ड्राइविंग लाइसेंस हो सकता है, आपका पैन कार्ड हो सकता है, तो ये आपको वो क्या कहते हैं आपका आईडी कार्ड आपके पास होना चाहिए। फिर इसके बाद ये सारे डॉक्यूमेंट आपको पेन ड्राइव में सेल्फ अटैच करके आपको देने होंगे। बस यही बात कही जा रही है, बस इतना ही डॉक्यूमेंट चाहिए। अब ये सारे डॉक्यूमेंट 17 मई के पहले के होने चाहिए, 17 मई 2022 के होने चाहिए। यदि आपका इससे पहले का है तो कोई दिक्कत नहीं होगा, इसके बाद का है 17 यदि 18 मई का है या 19 मई का हो आपके पास डॉक्यूमेंट हो तब जाकर आपको दिक्कत आएंगे, नहीं तो कोई दिक्कत नहीं आने वाले। चाहे आप रेवेन्यू ऑफिसर से बना कर रखें या ब्लॉक लेवल पर बना कर रखें, सॉरी बात तो बराबर ही होगी, या अनुमंडल पर बना कर रखें या आपने एसडीएम लेवल के बना रखे हैं तो तीनों में कोई दिक्कत नहीं है, तीनों डॉक्यूमेंट आपका एलिजिबल है। बिहार सरकार ने कुछ दिन पहले एक गैजेटेड जारी किया था लगभग 2021 के स्टार्टिंग में, जहां पर क्लियर तौर पर कहा था कि रेवेन्यू ऑफिसर का भी EWS certificate बिहार में मान्य होगा, सारे आयोगों में मान्य होंगे। जो चीज़ें अब भी मेरे पास पीडीएफ नहीं है उसका, नहीं तो मैं पीडीएफ दिखा देता, वहां पर क्लियर तौर पर कहा गया था कि रेवेन्यू ऑफिसर के भी कैंडिडेट यहाँ पर रेवेन्यू ऑफिसर से भी आपने अप्लाई कर रखा है NCL को लेकर, आपने EWS certificate को लेकर, आवासियों को लेकर, जो भी सर्टिफिकेट सारे रेवेन्यू ऑफिसर वाले भी सारे डॉक्यूमेंट आपका यहाँ पर मान्य होगा, ये कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। हाँ, आप हायर बन अथॉरिटी के पास बना रखे तो वो भी एलिजिबल है, दोनों चीज़ें आप मान्य होंगे, कोई दिक्कत वाली बात आपके पास यहाँ नहीं है। तो उम्मीद करता हूँ डॉक्यूमेंट को लेकर जितने भी डाउट आप सभी के हो रहे होंगे, सारे डाउट अब उम्मीद है कि क्लियर हो गए हो गए होंगे, तो उम्मीद करता हूँ। चलिए आज के इस वीडियो में इतना ही, और इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।